हाई मैंने में शिवांज बसीन विल्कम बाक तो दिस चैनल इंटर नहीं था और मैं यूटूब वीडियो से इवन आ रहा था इसका जो में लॉजिक था वो था इन्स्टेबिलेटी इंस्टेबिलेटी ए मार्केट के अंदर अगर आप बन्क निफ्टी का डेली टाइम-फ्रेम crypto market भी derive हो रही है अब यह जो generally जो सारे factors चल रहे हैं आप लोगोंने भी ये बात सुनी होगी है और आप लोग भी ये बात सोचते होगे कि अगर Indian stock market में अगर कोई impact पड़ता या वहाँ पर negative selling हमें देखने को मिलते हैं या वहाँ पर crash देखने को मिलता है तो जैसे हम gold पे चले जाते हैं safe side के लिए वैसी हम cryptos पे चले जाएंगे but exactly अब बिलकुल उल्टा हो रहा है अब cryptos भी नीचे गिर रहे है side by side stock market भी नीचे गिर रहे है और दोनों साथ में काम कर रहे हैं और इसकी वज़ाद से global panic हमें देखने को मिल रहा है कैसे काम करें सारी data के साथ में आज आप दिखाने वाला हो कि nifty bank nifty में करना क्या है क्या प्रोच हम लोग बना सकते हैं और कौन सा data जो समसे simple है वो driven कर रहा है market के इस fall को बात करते हैं इसके लावा दो stocks के बारे में और भी बात करेंगे चलते हैं अपने trading setup पर सो अभी आप यहां देख सकते हैं कि मैंने लिफ्टी का चार्ट ओपन कर आवा है लेट्स ओपन आ वन मन्थ टाइम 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 अगर हम बात करें जो इस महीने से दो महीने पुनाने वाला जो लो था वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ अगर आप यहां पर चेक कर सकते हैं इस इस दा लो जो मार्च में बनावा था और इस मार्च का लो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ जो की 15,600 रुपीज के आसपा समय देखने को मिल रहा है अभी मार्केट बिल्कुल स्टेबल है बट यह है कि ना मार्केट के अंदर ज्यादा वालेटिली देखने को मिल रहा है अगर आप इंडिया विक्स भी देखोगे वह भी बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है जिस तरीके सकते हैं लेट्स ओपने डेली ताइम फ्रेम अब यहां पर चेक कर सकते हैं किस तरीके से हमारा डाउ जोन्स भी फॉल कर रहा है एक और खास बात अभी हमें पता चली है कि यूज़ दी आयनार अगर आप चेक करोगे और टाइम हाई यह गाई और टाइम हाई पे 77 के ऊपर ट्रेट कर रहा है और यह एक सबसे बड़ी प्रॉबलम है रुपी बहुत जादा नीचे गिर चुका है और इसकी वज़े से भी ग्लूबल पानिक हमें देखने को बिल रहा है और इंडिया के लिए चीज अच्छी नहीं है अगर हम इसको एग्णोर भी कर दे तो आप डॉलर इंडेक्स ये गाइस डॉलर इंडेक्स भी ओल टाइम है पे हाइब नहीं है बट 2016 पर ये 103 को क्रॉस करा था और अब जा कि सने बाई है ये इस गाइस पांच साल बाद जाके अब इस्ने बाउस करें लेक्मि शो यहाना ना मंतली डाइंफ्रेम आप क्लिरली समझ स सकते हैं येस अब ये चेक कर सकते हैं जो 103 का एक हाई क्रियेट वा था उसके बाद डायरेक्ट ली ये 88 तब चला गया था और अब ये एक्जाक्ली उसको भी पार कर चुका है तो यानि कि पांच साल के ऊपर ये जा चुका तो गाइस ये जो फाक्टर्स हम लोगों को देखे करके बैठे विया किसे काम करना है लेट ट्स थार चलते एक बार निफ्टी के चार्ट पर हम लोग चलते हैं तो मैं बेसिकली हमें पता ये लगाना है कि और कहा तक फॉल आ सकती है और किस तरीखे गीust stability जाते हैं, see let me open our daily time frame first of all, आप यहाँ पर clearly देख सकते हैं, मैं बात कर रहा हूँ 5th of March से, एक gap down, gap down, उसके बाद एक range mount, again gap down, again range mount, again gap down, again range mount, gap up, gap down, gap down, gap down, gap up, again gap down, gap down, gap down, आप चेक कर रहे हैं कि यह क्या हो रहा है market के अंदर, exactly यहाँ पर gap up, continuously उपर गया, gap up, range mount, gap up, gap up, gap up, अभी exactly unstable है, यहाँ पर कुछ भी चीज दिराइब नहीं कर सकते, technical analysis अभी work नहीं कर रहा है, देखे, frankly speaking, मैं technical analysis कुछ साल से काम कर रहा हूँ उस पर, बट जरूरी नहीं है कि मैं expert हूँ, तो मैं सारी चीज आप गोगो बता सकता हूँ, even I am not sure right now कि market के अंदर अभी चल के आ है, तो मैं इसलिए market से थोड़ा time से दूर हूँ, but अब मुझा लग रहा है कि शायद market कही stable हो सकती है, आने वाले एक data के अंदर, और तब हम लोग त्यार हो सकते है, trades ले ले ले, let's open a 30 minutes time, first of all 50 minutes time, यहाँ पर आप check कर सकते हैं, कि exactly यह एक level है, जिस level पे, अभी एक pause हमें देखने को मिला है, recent, यहाँ पर एक level था, let me just draw this level, यह Friday का range है, इस Friday का range पर जो basically discussion ही था, कि अगर यह इसके उपर जाएगे, तो definitely we can expect कि यह level आ सकता है, but अगर इसके नीचे जाना start करती है, तो we can expect a very good fall, exactly इस level पे open हुआ, नीचे गया, इस level पे base create करा, again उपर गया, it created a gap filling, जो यह gap था, और उसके बाद reach bound दुबारा, market अभी gap filling करना start करी है, अब वहाँ पर हम examine कर सकते हैं, कि किस तरीकी से react कर सकती है, from my point of view, कोई भी long positions hold करके माँ जाओ, yes I know, आप लोगों के mind में आ रहा होगा, कि market नीचे गर गया, gap down हो गया, कल शायद gap up खुल सकती है, होने को खुल सकती है, कुछ भी हो सकता है, बट according to the data, जो हमें driven है, market अभी stable नहीं है, gap up खुलने के लिए, market अगर gap up खुल भी जाएगी, तो वो दुबारा नीचे जा सकती है, जब तक हमें 100% shorty ना होगा, तब तक हमें market के अंदर long नहीं जाना, हमें short भी जादा नहीं करना, हमें market को watch करना है, और एक point का wait करना है, जब हम लोग entry ले सकते हैं, whether on a clear short position, और on a long buy, जब तक है, तो from my side, अभी मुझे जादा कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा हूँ, on nifty as well as on bank nifty, from my side, मुझे लगता है कि कल भी एक बड़ी fall we can expect, जब तक है 16,000 अगर आप यहाँ पर मैं को आपको zoom करकर दिखाता हूँ, जब तक है 16,500 के उपर closing नहीं देती है, तब तक मेरे लिए buy setup बिल्कुल भी generate नहीं होने वाला, अब जो मेरा next target होगा, आप clearly देख सकते हैं, range bound हुआ, उपर जाने की कोशिच करी, विक ने rejection दिया, नीचे आया, exactly अब नीचे जाने की कोश 16,000 का, तो yes, we can expect कि अब 16,000 का level भी आ सकता है, और शायद वहाँ से आप pause ले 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 हो, अब वहाँ पर हम उसके अगले दिने gap up एक्जामिन कर सकते हैं, बट अभी ने, bank nifty को चेक करते हैं, bank nifty को अगर हम लोग चेक करें, exactly same चीज़ फॉलो हो रही है, let's open 15 minutes time frame, 15 minutes के time frame प पूरी momentum कर दी, उसके बाद से एक बार भी नीचे नहीं गया, again उपर गया, gap filling गरी, नीचे आया, उपर गया, created a double top, अब नीचे दुबार आ रहा है, और exactly इसी level से rejection ले के, दिखें गाइस, from my side, market is neither bearish nor bullish, market एक sideways के चकर में अटा गया है, और उसकी वज़े से हम लोग मार्क market के अंदर पैसा lose कर रहे है, मेरे पास बहुत सारे questions आ रहे ते, इसर आज भी market gap down हो गया, मेरा पूरा का पूरा capital vanish हो गया, यह गलतिया जो आप लोग कर रहे हो ना, सोचके कि market बहुत नीचे आ चुगा, अब मैं long करूँगा, वो गलतिया नहीं करनी है, market और भी नीचे ज follow करनी चाहिए, अगर आप हमें देखते हो, that means आप सोचते हो कि हम जो आपको बताएंगे, वो सही सही बताएंगे, तो please उसको implement करो, फाल तुम्हें अपना पैसा मत लगाओ market के अंदर, let's wait किता और गिर सकता है, किता और गिर सकता है, and then we'll enter, ठीक है, so चलिए, यह हम लोग जोई में आउ टिली गरम नीचे डिस्रिप्शन पे लिख भी यह है, तो पहला स्क है, MFL, let's, let me open an MFL, यहां पर आप चेकर सकते है, आरली टाइम प्रेम पे, आफटर अवेरी गूद गूमिंटम, यह एक्जाकली एक राइंच के अंदर है, आप देक सकते हैं, आप देक सक blue color की line को focus करोगे अगर इस line की उपर कली जाना start करता और 15 minutes की candle भी close होती है definitely we can expect कि जो next target होगा that should be around this level and our last target should be this level so हमें buy कप करना है अभी दो current price चल रहा है 1351 का चल रहा है जैसी 1363 की उपर 15 minutes की candle close करती है हम लोंग जा सकते हैं with a target of 1400, 1400 and 10 and the next target should be 1480 rupees का तो MFL है इसे watch करके चलिए जब तक ऊपर closing ना हो तब तक buy बिलकुल मपत करिएगा सोच के कि अभी सस्ता मिल्टर हम लोग करीद लेते हैं next talk है guys Shree Pushkar Shree Pushkar सिमिट की अगर मैं बात करूँ तो let me open this as well 2 hours का time frame open करते हैं and okay let's first of all let me open our weekly dime बहुत अच्छा इसने 2018 पे फॉल करा था और इसका जो हाई था exactly 380-320 था after a very very good recovery it created a very good range जो कम से कम अगर आप मान के चलो तो 4 से 5 महीने चली थी after that a very good breakout good volumes के असाद एक अच्छा breakout आया अपने previous recent high तक गया अब यह नीचे आके इसने इस level को retest करा है आज के दिन इसने बहुत अच्छी इस level से momentum करी है और यहां से उपर गया है after creating a double bottom मुझे लगता है कि अगर कल यह dip भी देता है तो हम लोग इसे buy करने के बारे में सोच सकते हैं अगर यह कल यह ऊपर भी जाना start करता है तो भी हम buy कर सकते हैं with small quantities because यहां पर जो risk है वो थोड़ा सा जादा बढ़ा है as according to the reward but MFL में थोड़ा हम लोगों को risk कम मिल सकता है यहां पर अगर मैं बात करूं तो next target होगा 320 rupees का जो की recent high है अगर इसके ऊपर निकल जाता है और एक daily या weekly closing देखने को मिल जाती है तो इसका जो guys next target होगा वो 400 plus हो सकता है क्योंकि यह lifetime high के levels को cross कर देगा और एक अच्छे level से ऊपर जाएगा क्योंकि यह weekly time frame पे ऐसा कि आप check कर सकते हैं यह एक cup and handle formation मना सकता है this is the cup और यह इसका एक handle होगा and after a breakout एक बड़ी rally we can imagine so guys यह थी सारी चीज़े जो macro micro factors जो driven कर रहे है market को जो news है market को driven कर रहे है जो fear inflation को वो market को driven कर रही है let me assure you market से थोड़े time दूर रहा हो let market stable उसके बाद हम लोग crypto पे भी same चीज़ है let the crypto market get stabilized उसके बाद हम लोग enter करेंगे हम यहर दिन trade लेने के बिल्कुल भी जरू रखती है video पसंद आए video को like करिए share करिए subscribe करिए channel को और मैं मिलते ना हूँगा इसी के साथ अगर मुझे कुछ नया देखने को मिलते है market पे I'll definitely come again बट अगर कल भी मुझे same चीज़ दिखती है तो मैं कल video upload नहीं करूँगा हर दिन video upload ना करने से बहतर है जब मैं तब ही upload करूँ जब मुझे कुछ आपको सिखाना बाई बाई आपको आपको